नमस्का, मैं उससी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं इस दोरान स्कूल कॉलेज से लेकर पार्क होटल बंद रहेंगे बाहर जाने के लिए लोगों को ई-पास लेना जरूरी होगा बता दे सीएम के नाम से जारी या फर्जी पोस्ट ततकाल वायरल होने लगा है सीएमो को भी इसकी जनकारी मिली है इसके बाद मुख्यमंत्री के ओफिसिल ट्विटर हैंडल को इस पोस्ट का खंडन किया गया और पोस्ट को गलत बताया गया बता दे मुख्यमंत्री करियाले ने जरूरी पोलिस से कहा है कि ना केवल इस मामले में पराथमी की दर्ज की जा है बल इस संदेश को फेलाने वाले सकत की पहचान कर उनके खिलाब सक्त सक्त कानूनिक करवाई की जा है ज्यार्खन में सनिवार से चक्रवाती तुफान जवात का असर दिखने लगा है बतादे इससे राजे के कई इलाकों में सोमवार तक बारिस होगी मौसम बैग्यानिकों के अनुसार ज्यार्खन के दक्षनी और मध्य ही से गढ़वा पलामू चात्रा लाते हार को छोड़ कर सभी जिले में जवात का असर दिखेगा बतादे कुडर्मा और लोहर्दगा में इसका आंसिक असर रहेगा वहीं जवात के कारण ठोंड बढ़ेग इदर बैंगलूरू केंट हटिया एक्सप्रेस साथ दिसंबर को रथ कर दिगई है अक्टूबर से दिसंबर तक का बच्चो को मिलेगा चावल राज्य के प्रारामभिक इसकोलों में पढ़ रहे 16-16 को अक्टूबर से दिसंबर तक का मिट्डे मिल का चावल मिलेगा चटी से आठवी के बच्चों को देर सो गराम प्रतिकार्य दिवस के अधार पर आठ रुपया पचासी पैसा किलो का वित्रन किया जाएगा इसके लिए मध्यान भोयन प्राधिकरन ने निर्देश जारी कर दिया है पीडियेश डीलर मनमानी करे तो वाटसेप पर करे सिकायत जन वित्रन परनाली के दुकंदार रासंदेने में आनाकानी कर रहे हो या आहारता से कम रासंदे रहे हो या आंगन बारी केंद्रों से समंधित पोसा आहर नहीं मिल रहा हो तो इसकी सिकायत सिधे वाटसेप पर कर सकते हैं बतादे इस समंध में जार्खन राज खाद आयोग ने वाटसेप नमबर जारी किया है जिसके माध्यम से विभीन योजनावों से समंधित और निमित्ता समंधित सिकायत राज खाद आयोग के समक्ष दर्ज किजा सकती है बतादे आयोग के अवर सचीव नरेस परसाद केवर्ट ने सुचना जारी करते हुए कहा है कि राज खाद सुरक्षाध नियम 2013-2018 सिकायतों को प्राप्त करने के लिए राज खाद आयोग द्वारा वाटसेप नमबर एक अनबे बे आलिस बासट एक और इस चोराणबे जारी किया गया है रांची में ओमिक्रोन का संदिक्द मरीज मिला भूनेस्वर भेज़े गया है सेंपल रांची में क्रोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन का एक संदिक्द मरीज मिला है बता दे यह मरीज रांची के एक निजी अस्पताल में भरती है इस मरीज का सेंपल जिनोम सिक्वेंसिंग के लिए भोनेस्वर भेजा गया है इस संदिग्द के सेंपल की जिनोम सिक्वेंसिंग कराने के लिए उपायुक्त ने निर्देश दिया है बतादे रांची के सिविल सर्जन के अनुसार संदिक्द मरीज की ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है उपायुक्त के निर्देश पर निजी अस्पताल में भरती मरीज का सेंपल भोनेस्वर भेजा गया है इस माह रांची से कूल अठाई सेंपल जीनोम सिक्वेंसिंग के लिए भोनेस्वर भेजे गया है जारखंड के सभी पंचायतों में खुलेंगे जेनरीक मेडिकल इस्टोर फार्मासिस्ट की जरूरत नहीं राजधानी की तर्ज पर जीला की सभी पंचायतों में जेनरीक मेडिकल इस्टोर खुलने के प्रस्ताव पर काम सुरू कर दिया गया है बता दे जेनरीक मेडिकल इस्टोर खुलने के प्रस्ताव पर पंचाच सचीव वह मुखिया द्वारा अनुसंसा की जानी है अंत में परखंड विकास पदा अधिकारी वह औस दी निरीक छक द्वारा सनिक्त रूप से इस्टोर खोलने के एनुसंसा करने के बाद लाइसेंस जारी कर दिया जाएगा ग्याथों की स्वास्त विभाग के अपरमुक सचीव अरुन कुमार सिंग ने सभी पंचायतों में जेनरिक मेटकल इस्टोर खोलने का प्रस्ताव औस दिन इसे दाले को दिया था उतर परदिस में जीका वाइरस के संकरमन को देखते हुए जारखन में भी सतर्कता बरती जा रही है बता दे डेंगु और चिकुन्गुनिया की नेगेटिव जाच रिपोर्ट को जीका की असंका मान कर जाच करा है जा रही है ICMR के निर्देश पर सेंपल को जाज के लिए NIV पुन्ने भेजा गया है बतादे जीलो से संग्रहित 150 सेंपल को जीका के जाज के लिए RIMS Microbiology बिभाग ने पुन्ने भेजा है हलाकि NIV पुन्ने से इसकी रिपोर्ट अभी नहीं आई है इसके बावजूद जीका संक्रमन को लेकर स्वास्त विभाग सतरक है कुरोना गाइडलाइन का राची रेलवे स्टेशन पर उड़ रही धजिया राची रेलवे स्टेशन में कुरोना गाइडलाइन की धजिया उड़ रही है और अधिकतर लोग मास्क भी नहीं पाहन रहे मालूम हो कुरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन को लेकर सभी जगों को अलर्ट मोड पर रहने का निदेश दिया गया है लेकिन यहाँ पर कोई टेस्ट के लिए जाश टीम तक पर्याप्त संख्या में नहीं भेजी गई है अधिकार ने राजेक का बिनास कर दिया है शिर्फ मुख मंतरी उनके परिजनों तथा मंतरियों का विकास हो रहा है आईसी सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है यह बाते परदेश के पुर्व मुखमंत्री और भाजपाक रश्ट्रिय उपाध्यक्ष रगवर्दास ने सन्यवार को इट खोरी में कही बता दे पुर्व मुखमंत्री यहां एतिहासिक माँ भद्रकाली मंदिर में पूजा अर्चना करने आये थे जहरखंड में कुरोना के 11 नाय केस मिले है जबकि 14 मरीज स्वास्त भी हुए है जहरखंड में कुरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 96 है भारत में 863 नाय केस मिले है जबकि 8190 मरीज स्वास्त भी हुए है सांसद विधायकों नीजी वाहन पर नेम पलेट लगाने की छूट नहीं हाई कोट की नराजगी के बाद राज सरकार ने सांसदों और विधायकों के नीजी वाहन पर नेम पलेट लगाने की छूट वापस ले ली है बतादे अब सिर्फ सरकारी वाहनों पर ही नेम पलेट लगाने की छूट है दरसल जारखन हाई कोट के चीफ जस्टिस डाक्टर रवी रंजन वा जस्टिस एसन परसाथ की अदालत में राजे के बिधायक, सांसद और दूसरे जनपरती निधी अपने नीजी वाहन में नेम पलेट और बोर्ड के मामले में सुनवाई हुई थी सुनवाई के दोरान परिवाहन सचिव की ओर से दाखिल उस सपत पत्र को वापस ले लिया गया था जिसमें सरकार ने जनपरती निधीयों को नीजी वाहन पर नेम पलेट लगाने की शुट परदान करने की बात कही थी देश की अर्थ बेवस्था के बिकास में उद्योग की भूमका महत्वपून राजेपल राजेपल रमेस बैस ने कहा है कि किसी भी राष्ट और राजे की अर्थ बेवस्था के बिकास में उद्योग की महत्पून भूमका होती है उद्योग से मेरा अर्थ सिर्फ बड़े उद्योग ही नहीं बलिक इसमें लगू यवं कुटिर उद्योग भी है जिन राजेपल रमेस बैस सनिवार को होटल रेडिशन बुलू में इंडियन चेंबर आफ कोमर्स जारखन चैप्टर द्वारा खनन उद्योग में सौच चालन और नवाचार चुनोतियों और आउसर विशाय पर आवजित चौथे ICC माइनिंग कंकलेव को बतर मुख्य अत संगठन खड़ा करने की त्यारी करने वाले तेरा उग्रवादी गिरफतार गुमला जिले के चैनपूर अनुमंडल छेत्र के जारी थाना अंतरगत गोविंद पुरगाओं के पास वेपारी मुम्ताज अंसारिक साथ मार पिटकर रुपाय वबकर्यों की लूट गुरुव को सनवादाता समेलन में दी उन्होंने बताया कि लूट के रुपाय से पीले फाई को दो उग्रवादी सिसाई के तेतर टोली निवासी अरजुन यादव और जारी के तीगरा गाव निवासी धनेश्वर मिंज के साथ मिलकर उनके स्वयोगी नया संगठन बनाने और उसे म सुप्रीमो और 25 लाह का इनामी दुरदात उग्रवादी दिनेश गोप की गिरफतारी की चाचा सनिवार की साम को तेज रही हलाकि पुलिस मुख्याले ने गोप की गिरफतारी से इनकार किया है बतादे दिनेश गोप मोल रूप से खुटी के कारा थाना छेतर इस्थीत ल पुलिस के साथ साथ एन आये भी कर रही है उस पर ठेकेदारों बेयापारियों को धमका कर लेवी रंगदारी वसुनने तथा लेवी के रुपाय को अपने सोयोगियों के माध्यम से निवेस कराने सहित कई अरोफा है जार्खन सरकार और केंद्र के परियास से चह और कोल ब कारे की और राजे में इस्थीत 29 कोल बलोग को चालू करने के समद्ध में चार्चा की बैठक में मुखे मंतरी को अगत कराया गया कि राजे के 29 कोल बलोगों में से 3 कोल बलोग में पहले से ही उत्खनन कारे चल रहा है तथा आने वाले कुछ महिनों में केंद्र एवाम रांची जमसेदपूर और धनबाद में इलेक्ट्रोनिक इनुवेशन हब होगा अस्थापित राज सरकार रांची जमसेदपूर वो धनबाद में EHDM इनुवेशन हब की अस्थापना करेगी साथ ही आदित्यपूर के अलावा केंद्र के सहयोग से दो और इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्चर कलस्टर की अस्थापना करेगी बतादे दोनों EMC की अस्थापना रांची और धनबाद में होगी इसे परमुक सेक्षनिक संस्थानों और जार्खन अध्योगिक छेत्र विकास प्राधिकरन का भी सहयोग लिया जाएगा राई सरकार ने IT डाटा सेंटर बीपियो इन्वेस्टमेंट प्रोमोशन पॉलिसी 2021 लागू करने का निने लिया है जिसमें इसके लिए प्रविधान किये गए है जार्खन में चक्रवात जवाद का दिख रहा असर पच्छिम मध्य बंगाल की खाड़ी के उपर उठे चक्रवाती तुफान जवाद का असर जार्खन में भी दिखने को मिल रहा है बतादे राईधानी राची समेथ परदेश भर में तापमान का पारा गिरने लगा है सनीवार को दीन भर मौसम सर्द बना रहा है वहीं 4 किलोमेटर की रफ्तार से बह रही ठंडी हवा के कारण लोग घरों में सिम्टे रहे काम काजी लोग ही सड़कों पर दिखे बतादे की पच्छिम मदे बंगाल की खाड़ी के उपर चक्रवाती तुफन जवाद पिछले 6 घंटों के दोरान 4 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार से लगभग उतर की ओर बढ़ता जारह है इस वज़ा से कुछ दिनों तक इसका सिधा असर राजे के सभी हिसों में दिखने को मिलेगा मौसम विभाग की मानने तो पिछले 24 घंटे में परदेश के कुछ अस्थानों पर हलकी बारिस हुई जिस कारण सबसे अधिक्तम तापमान 30 डिगरी सेल्सियास गोड़ा का वही निमतम तापमान डालते हैं आज का 14.2 डिगरी सेल्सियास धर्ज किया गया CCL में अप्रेंटिस के 549 पदो पर आवेदन की आखरी तारिक आज CCL राची में अप्रेंटिस के 549 पदो पर नियोकती होगी इसके लिए रिक्तियों की सुची CCL ने जारी कर दी है आवेदन की आम तिमती थी 5 डिसंबर है बतादे एक चुक उमिदवार CCL के अधिकारिक बेप साइट पर जाकर आवेदन कर सकेंगे नोटिफिकेशन के अनुसार इन पदो पर भरती के लिए आवेदन के पास मन्याता प्राप्त बोर्ट से 10 वी की डिगरी होना अनिवार है इसके साथ संबंधित टेड में NCVT, SCVT से प्राप्त ITI का सर्टिफिकेट होना जरूरी है पेंशन आपके द्वार कारकरम में सिक्षकों को मिला सेवानिवरिती का लाव रांची जिले के प्रारमभिक और मादमीक बिद्याले के सेवानिवरित सिक्षक, सिक्षिका और सिक्षकेतर करमचारियों के सेवानिवरित लाव के भुकतायन के लिए पेंशन आपके द्वार कारक्रम कायोजन सन्यवार को पर्योजना उच विद्यालाय बेडों में किया गया बतादे छेतरिये सिक्षा सन्यूक्त निदेशक दक्षिनी छोटानागपुर परमंदर अर्विंद बिजय बीलूंग की अध्यक्सता में कारक्रम संपन हुआ मादमिक विद्यालेयों से आभात्रिवेदी, बसंती कुमारी, भाविती, चोधरी और मुकूल घटवार को सेवनेवनिती का लावपरदान किया गया ज्यारखन पूलिस सिपाही भरती में पहले सरेरिक परिक्षा मुख्य मंत्री हमन सुरेन ने सुकरवार को एलान किया है कि राज्ये में सिपाही भरती में पहले सरेरिक और बाद में लिखित परिक्षा होगी इसके लिए सरकार नियमावली में बदलाव कर रही है उन्होंने कहा कि पुर्व की सरकारों ने पूलिस की छोटी सी नौकरी के लिए लिखित परिक्षा निवारे कर दी थी लेकिन अब सरकार ने नियम बदल दिया है जिसमें नौकरी करने की सरीरिक छमता होगी उसकी छमता दक्षता देखकर पूलिस की नौकरी दी जाएगी पेजरफ्तार बस पल्टी 25 से आत्री घायल बिहार के गाया जिले से पच्छिम मगल जा रही आत्रीयों से भरी एक बस जारखन के धनबाज जिले में दुरघटना गरस्त हो गाई बता दे घाटना राज गंज धाना छेतर के नेशनल हाईवे संख्या दो दलूडी के समीप की इस हादसे में दो दजन से अधिक यात्री घायल हुए है जिसमें से तीन की हालात गंभीर बताई जा रही है बता दे दुरघटना देर रात्री की है दुरघटना गरस्त बस में 40 से अधिक यात्री सवार थे एक घायल यात्री ने बताया कि ड्राइबर और कंडॉक्टर द प्लामू में राज सरकार ने तीन आसरेनी चीनित कर रखा है यहां पलामू टाइकर रिजर्ब के अंदर में ही तीनो आसरेनी आते हैं यहां करीब 23,000 जानवर पाए गए थे इसमें सबसे अधिक संख्या बंदरों की थी भाजपा विधायक दल के नेता बावुलान मरांडी पहुंचे लोहर्दगा भाजपा विधायक दल के नेता बावुलान मरांडी ने कहा कि अभ्यास बर्ग के माध्यम से ब्यक्ति को अपने जीवन में लक्ष निर्धारन करने की मदद मिलती है या समाज और देश के प्रती जिम्यवारी का आसास कराता है अनुसासन इसका मुख्य उदेश होता है अभ्यास सिक्षन के माध्यम से भाजपा करकरता अपने ब्यक्तित्व को सरल वा अनुसांसित बनाते हैं हम सभी करकरताओं को अपने करतवियों का पालन अवस्य करना चाहिए, संगठन को सुचारो रूप से चलाने के लिए सभी करकरताओं की भूमक्या एक समान होती है, ए बाते उन्होंने जिला कारे समिती की बैठक स अभ्यास करकरम में कही आउट सोर्सिंग में बर्चस्व को लेकर मामस वजे एमेम के करकरता भीड़े, जारखंड के धनबाज जिले के नीरसा में नए आउट सोर्सिंग में बर्चस्व को लेकर सनिवार को दो पक्छो के लोग आपस में भीड़ गए, बता दे इस दोरान जम कर लाठी डंडे चले सुचना मिलते ही पूलिस मोके पर पहुँची और इस्थिती को काबू करने के लिए लाठी चार्ज गिया बता दे इस दोरान कई लोग घायल हो गए इनका इलाज अस्पतार में चल रहा है BCCL में दही बारी आउट सोर्सिंग में बर्चर स्थापित करने के लिए मासस वह जामूओं के करकरता आपस में भीड़ गए इस दोरान जमकर लाठी डंडे का पर्यास किया गया इसमें 20 से अधिक लोग घायल हुए है J.A.C.A. ने गढ़वा जिला किर्केट एसोसियेशन के सचीव और पूर्व अध्यक्ष के खिलाब की करवाई जार्खन इस्टेट किर्केट एसोसियेशन की ओर से गढ़वा जिला किर्केट एसोसियेशन के सचीव पंकर चोधरी और पूर्व अध्यक्ष संजय कुमार सिंग के खिलाब करवाई की गई है बता दे साक्षेों के साथ सिकायत मिलने पर जे एसीये ने ततकाल परभाव से इनके सभी किर्या कलापों पर रोक लगा दी है जाज समीती की रिपोर्ट वा कमिटी ओफ मेनेजमेंट के अंतिम निर्ने आने तक राधवेंद्र नरायन सिंग गढ़वा जिला किर्केट एसोसियेशन के कारेकारी सचीव के रूप में ततकाल परभाव से कारे करेंगे धन्यवाद यदि आप चैनल परना है होई तो चैनल को सब्सक्राइब कर बहुल का बेल एक अंदब ये साथ सार वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के सेर करना ना भूले साथी साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फीडवेक अवस्य दे थैंक यू